दोस्तों, narendra modi हो, अमित शाह हो, जेपी नड्डा हो या भाजपा के तमाम बड़े नेता या पूरी भारतीय जनता पार्टी, हर किसी को यह समझ में आ गया है कि 2024 का चुनाव धर्म की पिच पर नहीं होगा, धर्म के नाम पर वोट नहीं मिलेगा, राम के नाम पर, कृष्ण के नाम पर, भोले शंकर के नाम पर जनता को बरगलाया नहीं जा सकता। भारतीय जनता पार्टी ने जो घोषणा पत्र जारी किया, वो घोषणा पत्र कई मुद्दे उसमें ऐसे हैं जो चौंकाते हैं। जिस राम मंदिर के बारे में भारतीय जनता पार्टी बार-बार बातें करती थी, राम मंदिर, राम लहर, अयोध्या, तमाम बातें होती थी। दोस्तों, जब घोषणा पत्र का एनालिसिस किया गया, जब घोषणा पत्र के समीकरणों को समझा गया, आज हम आपको एक एक बात बताएंगे घोषणा पत्र की, तो 2024 के घोषणा पत्र में जो रिसर्च है, 2024 के घोषणा पत्र में राम मंदिर का जिक्र सिर्फ दो बार आता है। एक ये कि अयोध्या का और विकास होगा और दूसरा कि हम रामायण उत्सव कराएंगे, बस। राम मंदिर पर इससे ज्यादा भारतीय जनता पार्टी ने कुछ नहीं कहा। राम मंदिर पर किसी तरीके की कोई बात नहीं की, यानी भारतीय जनता पार्टी को साफ-साफ नजर आ गया कि चुनाव धर्म की पिच पर नहीं चल सकता। दूसरा सबसे बड़ा मुद्दा जिस पर भारतीय जनता पार्टी पिछले 10 सालों से देश में माहौल बनाती रही, उसके तमाम नेता उस मुद्दे के बहाने सियासत करते रहे। दोस्तों, गाय का मुद्दा, गाय को लेकर इस देश में क्या कुछ हुआ वो सभी ने देखा है। और गाय के मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी ने घोषणा पत्र में क्या कहा, गाय का एक बार भी जिक्र नहीं दोस्तों, जीरो। 2019 में एक बार गाय पर बात हुई घोषणा पत्र में, और इस बार का जो भारतीय जनता पार्टी का घोषणा पत्र है, जिसको भाजपा ने sankalp patra का नाम दिया है, उसमें गाय के बारे में कोई चर्चा नहीं, कोई जिक्र नहीं। यह भी है दोस्तों। महंगाई के बारे में पूरा देश जानना चाहता है कि महंगाई आखिर कैसे कम होगी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लिए महंगाई कोई मुद्दा नहीं। 2024 के अपने sankalp patra में सिर्फ एक बार महंगाई का जिक्र भारतीय जनता पार्टी ने अपने इस मैनिफेस्टो में किया है दोस्तों। लेकिन सबसे ज्यादा जिक्र किस बात का है? सबसे ज्यादा जिक्र है narendra modi का। दोस्तों, 65 बार, एक दो बार नहीं बल्कि 65 बार भारतीय जनता पार्टी ने narendra modi के नाम का जिक्र किया। और अब एक सर्वे जो सीएसडीएस ने किया है वो बेहद चौंकाता है। आखिर क्यों भारतीय जनता पार्टी धर्म के मसले पर नहीं जा रही? आखिर क्यों भारतीय जनता पार्टी धर्म की बात नहीं कर रही? क्यों राम के नाम पर वोट नहीं मांग रही? क्यों घोषणा पत्र के जरिए भगवान राम से और उनकी आस्था से लोगों को और जोड़ने की कोशिश नहीं की गई? वो इसलिए दोस्तों क्योंकि सीएसडीएस और लोकनीति ने एक सर्वे किया है, जिस सर्वे के मुताबिक उन्होंने यह जानने की कोशिश की दोस्तों कि आखिर 2024 के चुनाव में सबसे बड़ा मुद्दा आखिर है क्या, आखिर वो कौन सा मुद्दा है जिस पर देश की जनता सबसे ज्यादा वोट करने वाली है। और दोस्तों वो दोनों मुद्दे जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी की नींद उड़ाने वाले हैं। वो दोनों मुद्दे क्या हैं हम आपको बता देते हैं। पहला मुद्दा जिस पर सबसे ज्यादा जनता वोट करने का मूड बना रही है, इस सर्वे के मुताबिक, इस सर्वे के मुताबिक देश की जनता जिस मुद्दे पर सबसे ज्यादा वोट डालने का मन बना चुकी है वो है बेरोजगारी का।
27 फीसदी लोग इस देश के ऐसे हैं जो बेरोजगारी के मुद्दे पर बात करना चाहते हैं, बेरोजगारी के मुद्दे पर वोट डालना चाहते हैं। और उसके बाद 23 फीसदी मतदाता ऐसे हैं जो बढ़ते दाम यानी महंगाई पर बात करना चाहते हैं। यानी 27 फीसदी लोग इस देश के बेरोजगारी पर बात करना चाहते हैं और 23 फीसदी लोग बढ़ते दाम यानी महंगाई पर। यानी ये आंकड़ा अगर आप जोड़ लें दोस्तों तो बेहद बड़ा हो जाता है पचास फीसदी के आसपास। यानी इस देश में पचास फीसदी लोग ऐसे हैं जो महंगाई और बेरोजगारी के मुद्दे पर वोट डालने जा रहे हैं। और हम आपको इसमें यह भी बताएंगे कि धर्म के नाम पर यानी राम मंदिर के नाम पर कितने लोग ऐसे हैं जो वोट डालने पर विचार कर रहे हैं। दोस्तों आठ फीसदी लोग, आठ फीसदी लोग ऐसे हैं जो राम मंदिर के बारे में बात कर रहे हैं। और हिंदुत्व, जिसको भारतीय जनता पार्टी मंच से चिल्ला चिल्ला कर बताती है, हिंदू राष्ट्र की बातें होती हैं, हिंदुत्व की बात होती है, उस पर सिर्फ दो फीसदी लोग, सिर्फ दो फीसदी लोग उसके साथ हैं, जबकि सत्ताईस फीसदी लोग बेरोजगारी पर बात करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि रोजगार पर बात हो, बेरोजगारी कैसे खत्म होगी, लोगों को रोजगार कैसे मिलेगा। और तेईस फीसदी लोग ये जानना चाहते हैं कि आप महंगाई को कैसे कम करेंगे। बेरोजगारी और महंगाई के मुद्दे पर पचास फीसदी लोग वोट डालने का मूड बना चुके हैं। और यही सर्वे भारतीय जनता पार्टी भी इसे समझ चुकी है दोस्तों कि धर्म के नाम पर अब वोटिंग नहीं होगी, धर्म के नाम पर अब लोगों को बरगलाया नहीं जा सकता। अब लोग महंगाई पर बात करेंगे, अब लोग बेरोजगारी पर बात करेंगे, अब लोग बात करेंगे कि आखिर पेट्रोल डीजल इतना महंगा क्यों है। अब लोग बात करेंगे कि उनके बेटे और बेटियों के हाथ में नौकरी क्यों नहीं है। अब लोग इस पे भी बात करना चाहते हैं कि आखिर पेपर लीक बार-बार क्यों होता है। लोग इस पर भी बात करेंगे कि आखिर नौकरी कब मिलेगी। यानी दोस्तों दो हज़ार चौबीस का चुनाव बेहद दिलचस्प, बेहद रोचक है। भाजपा जो सोच रही थी कि जनवरी में हुए राम मंदिर के इतने भव्य समारोह का फायदा उसको मिलेगा, अप्रैल आते आते वो मुद्दा लोगों के जहन से गायब हो गया है और दिमाग में, लोगों के जहन में सिर्फ दो बातें हैं, बेरोजगारी और महंगाई, और इसी के इर्द गिर्द लोग वोट डालने की तैयारी कर रहे हैं।